Hello friends and welcome back to another video. और दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले सिस्टम ऐप अपडेट के बारे में। तो सिक्योरिटी ऐप के अंदर दोस्तों एक न्यू अपडेट आई है और इसके बाद सिक्योरिटी अपडेट सिक्योरिटी ऐप के अंदर आपको दोस्तों बैटरी की न्यू लेआउट मिलती है और बैटरी को बहुत उसमें ऑप्टिमाइज़ भी किया गया है और आपको सिक्योरिटी ऐप को भी दोस्तों ऑप्टिमाइज़ कर दिया गया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो अगर आपको दोस्तों ये अपडेट नहीं मिला है तो मैं आपको बताऊंगा आप कैसे इसको अपडेट कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर और इसको न्यू लेआउट को अपने फ़ोन के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर सिक्योरिटी ऐप के अंदर दोस्तों न्यू अपडेट आई है और ये ऑफिशियल अपडेट है जो कि बहुत सारे फ़ोन्स को दी जा रही है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये अभी आपको सिक्योरिटी ऐप कुछ इस तरह का मिलता है, ये अपडेट करने से पहले का है। और यहाँ पे बैटरी के अंदर आप जाएंगे, बैटरी के अंदर हमें इस तरह का लेआउट मिलता है। यहाँ पर आपको बैटरी का ऐसा लेआउट मिलता है और इसमें आपको कोई सजेशन वगैरह नहीं मिलते हैं। यहाँ से आप ऑप्टिमाइज़ वगैरह कर सकते हैं बैटरी को। तो इस तरह का आपको सिक्योरिटी ऐप मिलता है। तो ये ऑफिशियल अपडेट है। अगर आपको दोस्तों सिस्टम ऐप अपडेटर के अंदर ये अभी तक नहीं मिली है, जैसे मुझे भी नहीं मिली है, तो इसमें कोई बात नहीं है, इसको आप बहुत ही आराम से कर सकते हैं। सिस्टम ऐप अपडेट्स बहुत ही आराम से हो जाती हैं, तो हम लोग इसे कर सकते हैं अगर आपको अपडेट नहीं मिली है तो। तो आपको इसको कैसे करना है, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग दोस्तों टेलीग्राम पर जाएंगे, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ पर जाकर के आप ज्वाइन भी कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं सिक्योरिटी के अपडेट को। तो ये है दोस्तों, मैंने यहाँ पर भेज दी थी सुबह ही, तो अभी मैं इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ से सीधा ही ये इंस्टॉल हो जाती है। तो अभी हम यहाँ पर अपने सिक्योरिटी ऐप को इस तरह से अपडेट कर रहे हैं, तो यहाँ से ये अपडेट हो रहा है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर अपना अपडेट कर लिया है और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सिक्योरिटी ऐप को मैंने पूरी तरह से अपडेट कर लिया है। और इसी तरह से दोस्तों आप लोग बहुत ही आराम से अपने फ़ोन के अंदर अपडेट कर सकते हैं। तो अभी देखिए सिक्योरिटी ऐप को मैं खोलता हूँ, ओपन करता हूँ, तो आपको यहाँ पर सब कुछ नॉर्मली दिखेगा जैसा आपको मिलता है। तो आपको यहाँ पर ऑप्टिमाइज ऑप्टिमाइजेशन तो मिलती है, साथ में जो चेंजेस है वो बैटरी के अंदर आता है। बैटरी के अंदर देखिए आपको न्यू लेआउट मिलता है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, तो इसमें ऊपर आपको बैटरी सेवर और बैटरी आप देख सकते हैं न्यू लेआउट यहाँ पर मिल रहा होगा। इधर आपको बैटरी सेवर की यहाँ पर आपको बैटरी की डिटेल्स मिल जाती हैं, जैसे टेम्परेचर हो गया, ऐप बैटरी सेवर और शेड्यूल पावर ऑन ऑफ, यानी कि सारे फंक्शंस को ऊपर कर दिया। ईजिली आप लोग यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। और इसमें आपको एक्टिव टाइम भी दिख, मिल, मिल जाता है, जिसमें आप एक्टिव टाइम चेक कर सकते हैं। सबसे अच्छा ये यहाँ पे आपको फिक्स बैटरी यूसेज इशू का ये मिलता है, जो आप यहाँ पर टैप करेंगे तो इसमें बैटरी को फिक्स करने की टिप्स मिलती है, जो मैं आपको अपनी बैटरी सेविंग वाली वीडियोस में बताता हूँ। जैसे turn on dark mode, clear memory in ten minutes after locking device, turn off location service, don't wake screen off notification. और आप इन सभी को दोस्तों टैप कर सकते हैं और उनको ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर जो आपका टाइम है वो एक्टिवेट हो जाता है। ये सभी मैं आपको अपनी बैटरी सेविंग वाली वीडियोस के अंदर भी बताता हूँ। तो ये काफ़ी कमाल का लगा, आप लोग इसे एक्टिव करके ये आपको सजेशन दे रहा है और इस तरह से आप अपनी जो बैटरी है उसको काफ़ी हद तक फ़ोन की बैटरी को बचा सकते हैं। तो ये भी एक काफ़ी कमाल का चेंज दिया है इसके अंदर और आपके जो फ़ोन को मतलब यहाँ से बैटरी आपकी जो काफ़ी ऑप्टिमाइज़ रहेगी। और आप लोग जानते ही होंगे जो बैटरी की प्रॉब्लम है वो सभी को फेस करनी पड़ती है। ऐसे में अगर आप अपडेट करते हैं अपने फ़ोन में सिक्योरिटी ऐप को तो आपके फ़ोन की काफ़ी हद तक प्रॉब्लम सही रहेंगी।
साथ ही दोस्तों जो सिक्योरिटी ऐप है वो ऑप्टिमाइज है और दोस्तों जो गेमिंग स्पीड बूस्टर है उसके अंदर हमें न्यू साउंड भी मिलता है, लेकिन वो शायद मुझे नहीं मिला है। तो आप लोग जब अपडेट करें तो इसको भी चेक कर लीजिएगा और आप लोग इसको चेक कर सकते हैं। तो ये सभी आप अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, टेलीग्राम पर जाकर डाउनलोड कीजिए और अपने फ़ोन में अपडेट कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे एक और नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर Watching.